मगर 2014 में जब मोदी जी की सरकार आई, मोदी जी देश के प्रधानमंत्री बने, पहली बार लोगों को इस बात का अनुभव हुआ कि सरकार सरकार चलाने के लिए नहीं आई है, ये सरकार देश को बदलने के लिए आई है। सभी को आज मैं सुशासन सप्ताह की बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं। आज जब हम सुशासन सप्ताह मनाने के लिए 25 दिसंबर के दिन एकत्रित आए हैं, तब ये 25 दिसंबर का दिन का एक अलग महत्व भी है। दो ऐसी विभूतियों का स्मृति इसी दिन के साथ जुड़ा है, जिन्होंने देश के विकास के लिए, देश की आजादी के लिए और देश को एक नई दिशा दिखाने के लिए अपना पूरा जीवन, जीवन का क्षण क्षण, शरीर का कण कण लगा दिया। एक पंडित मदन मोहन मालवीय जी, जिन्होंने आजादी के पहले इस देश की गौरवमयी विरासत को दुनिया के सामने रखने का काम किया। भारत की संस्कृति, भारत की परंपराएं, भारत का पौराणिक ज्ञान, भारत का विज्ञान, वैदिक गणित, वैदिक भूमिति, ये सारे विषयों को लघुता ग्रंथि से बाहर आकर दुनिया के सामने गौरव के साथ बताने का काम किया। और उन्होंने ये भी बताया कि सारे विषयों का संरक्षण और संवर्धन सिर्फ भारत के लिए जरूरी नहीं है। भारतीयों को भी ये बताया कि इनका संरक्षण और संवर्धन सिर्फ क्योंकि ये वो हमारे पुरखों ने अर्जित किया है ज्ञान, इसके लिए जरूरी नहीं है। ये ज्ञान के अंदर दुनिया की बहुत सारी समस्याओं का समाधान है, इसलिए दुनिया के लिए भी जरूरी है कि भारत इसका संरक्षण और संवर्धन करे और दुनिया भर में इसको प्रचारित और प्रसारित करे। विश्व बनारस के अंदर बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना करी, पूरा जीवन लगाया, एक भिक्षुक की तरह पैसा इकट्ठा कर कर भारतीय परंपरा के आधार पर नई आधुनिक शिक्षा पद्धति कैसी हो सकती है, इसका एक आदर्श खड़ा करने का काम किया। और आज भारत रत्न मालवीय जी का जन्मदिन है, हम सभी उनको याद कर कर श्रद्धांजलि देते हैं। आज आधुनिक भारत में सुशासन शब्द जिन्होंने साच अर्थ में जमीन पर उतारने का काम किया, ऐसे अटल जी का भी जन्म।
और अटल जी ने पूरे जीवन एक विचारधारा को लेकर अपना जीवन समर्पित किया, देश के प्रधानमंत्री बने, तब कई सारे ऐसे फैसले किए जो देश के गौरव के साथ जुड़े थे, सालों से लंबित थे। बहुत कम कालखंड मिला, मिलीजुली सरकार थी, ढेर सारी मर्यादा मर्यादाएं थी, फिर भी उन्होंने ये पूरा प्रयास किया कि आने वाले दिनों में सरकारें कैसी चलनी चाहिए, इसका एक मजबूत और अच्छा उदाहरण भारत के लोगों के सामने रखा जाए। आज मैं पूरे देश की ओर से श्रद्धेय अटल जी को भी विनम्र श्रद्धांजलि देना चाहता हूं। मित्रों, आज सुशासन सप्ताह का बहुत बारीक ब्यौरा मेरे पहले दो सचिवों ने, ने भाई जितेंद्र सिंह जी ने दिया है। मैं इसकी बहुत डिटेल में उपलब्धियों की, सप्ताह की उपलब्धियों की डिटेल में जाना नहीं चाहता, मगर एक बात सही है कि सुशासन सप्ताह मनाने का जो निर्णय देश के प्रधानमंत्री जी ने किया और अमृत महोत्सव, आजादी के अमृत महोत्सव के वर्ष में किया, इससे ये सुशासन सप्ताह का कंसेप्ट, सुशासन का कंसेप्ट दिल्ली से निकलकर, राज्य की राजधानी से निकलकर, जिलों से गुजरते हुए गांव तक पहुंचाने का काम हुआ है। और ढेर सारे गांवों में पटवारी से लेकर यहां पर भारत सरकार के मंत्रिमंडल सचिव तक ये पूरी व्यवस्था को आज सुशासन सप्ताह का परिचय हो गया, सुशासन शब्द का परिचय हो गया। मैं मानता हूं ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। ढेर सारे हजारों की संख्या में कार्यक्रम हुए हैं, लाखों की संख्या में शिकायतों का निपटारा हुआ है, ढेर सारे सुझाव मिले हैं जिसके पर आने वाले दिनों में सुशासन की एक मजबूत इमारत इसके इम्प्लीमेंटेशन से खड़ी हो सकती है। इसलिए और जिस शिद्दत से ये सुशासन दिवस को नीचे तक पहुंचाया गया, सुशासन सप्ताह को नीचे तक पहुंचा गया, सुशासन के कंसेप्ट को नीचे तक पहुंचाया गया, मैं प्रशासनिक सुधार विभाग और कार्मिक मंत्रालय को बहुत बहुत मन से साधुवाद देना चाहता हूं कि आपने मोदी जी के विश्वास को नीचे तक, उनके विचार को नीचे तक पहुंचाने का काम किया है। मित्रों, 2014 में नरेंद्र मोदी जी की सरकार आई। देश में कई बार सरकारें बदली, सरकारें आई, सरकारें गई, मगर 2014 में जब मोदी जी की सरकार आई, मोदी जी देश के प्रधानमंत्री बने, पहली बार लोगों को इस बात का अनुभव हुआ कि सरकार सरकार चलाने के लिए नहीं आई है, ये सरकार देश को बदलने के लिए आई है। और ये जो देश को बदलने का कंसेप्ट था, स्वराज तो मिल गया, मगर सुराज कब मिलेगा, ये सबके मन में क्वेश्चन मार्क था। सत्तर साल के अंदर धीरे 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 हमारी डेमोक्रेटिक सिस्टम पर से लोगों का भरोसा उठता जा रहा था, क्योंकि लोकतंत्र के सुफल लोगों तक तभी पहुंचते हैं जब स्वराज को हम सुराज के अंदर परिवर्तित करें, सुशासन के अंदर परिवर्तित करें। और नरेंद्र मोदी जी ने लोगों की ये जो अपेक्षा थी स्वराज को सुराज में परिवर्तित करने की, इसको बहुत अच्छे तरीके से जमीन पर उतारने का काम किया और इसके लिए अहर्निश प्रयास किया, इसके लिए सबको साथ लिया और साथ लेकर एक सामूहिक प्रयास का नतीजा है लोगों के अंदर विश्वास बढ़ा है, लोगों के अंदर आत्मविश्वास बढ़ा है और लोग 25 साल के बाद जब देश की आजादी की शताब्दी मनाई जा रही होगी तब देश कैसा होगा इसका मानचित्र हर नागरिक अपने मन में बनाता है। न केवल अपने मन में बनाता है, अपना इसमें क्या योगदान होगा इसके लिए भी वो सोच रहा है। तो 22 सरकार इस देश ने देखी, उसके बाद पहली बार ये परिवर्तन हमें देखने को मिला है। सुशासन भारत जैसे देश में कई सारे ग्रंथ लिखे गए हैं। ग्रंथों के अंदर सुशासन कोई नया शब्द नहीं है। महाभारत का शांति पर्व आप देख लीजिए, विदुर नीति को देख लीजिए, चाणक्य का अर्थशास्त्र देख लीजिए या चाणक्य के नीति सूत्र को पढ़ लीजिए, हर जगह सुशासन के मंत्र बने हुए हैं। आज ब्रिटिश काल में भी महाराजा सयाजीराव गायकवाड़ के दीवान थे, इन्होंने माइनर टिप्स कर कर एक पुस्तक लिखा था। मेरा आप सभी से आग्रह है कि माइनर टिप्स आप एक बार पढ़ लीजिए, इसका सभी भाषाओं में भाषांतर हो चुका है। वो बताता है कि हमारे यहाँ सुशासन के लिए कितना डिटेल विचार हुआ था। सुशासन के कई सारे नए अलग-अलग आयाम भी समय के साथ-साथ आए हैं। यूएन ने भी आठ लिम्ब में उसको विभाजित किया है। मैं इसकी बहुत डिटेल में नहीं जाता था, जा, जाना चाहता हूं, मगर मैं सुशासन की लोकभोग्य व्याख्या आपके सामने रखना चाहता हूं। ये सारे परिपत्रों की जो भाषा है इससे बाहर निकल सुशासन से लोगों की क्या अपेक्षा है वो जरूर मैं रखना चाहता हूं। लोगों की अपेक्षा है सुशासन से कि जो विकास का मॉडल हो, सर्वस्पर्शी हो, सर्वसमावेशक हो। देश का कोई क्षेत्र ऐसा ना हो जिसमें विकास का स्पर्श न होता हो और समाज का कोई व्यक्ति ऐसा न हो जिसका विकास के मॉडल में समावेश न होता हो। विकास के मॉडल के लिए लोगों की हमसे अपेक्षा है, सुशासन के मंत्र से अपेक्षा है एक सर्वस्पर्शीय सर्व समावेशी विकास की।
सुशासन के मॉडल से लोगों की अपेक्षा है संपूर्ण भ्रष्टाचार से उन्मूलन युक्त, संपूर्ण भ्रष्टाचार विहीन पारदर्शी पारदर्शी शासन की। सुशासन से लोगों की अपेक्षा है मूलभूत समस्याओं का समाधान करने के लिए निष्ठावान प्रयास की। सुशासन से एक अपेक्षा है जवाबदेही की, संवेदनशीलता की। जवाबदेही भी होनी चाहिए, लोगों के प्रति, लोगों की समस्याओं के प्रति संवेदनशील भी होना चाहिए। नए प्राण फूंकने के लिए नवाचार की भी अपेक्षा है और इसके अंदर सातत्य चाहिए, इसके लिए स्थायित्व की भी अपेक्षा है। और ये सारे प्रयास ऐसे होने चाहिए कि लोगों का सरकार पर विश्वास हो और सरकार का लोगों पर विश्वास हो, इस प्रकार के लोकतंत्र की निर्मित की विषय। तो ये सात अपेक्षाएं हमारे लोगों की हमसे हैं और हम सबका, जब मैं हम सब कहता हूं तब यहां से लेके पंचायत तक का सभी लोग कहीं ना कहीं शासन में बैठे हैं, चाहे वो चुनकर आए हुए प्रतिनिधि है, लोक प्रतिनिधि है या ब्यूरोक्रेसी के माध्यम से जो देश की सेवा करते हैं, सबका दायित्व है कि सातों अपेक्षाओं को हम पूर्ण करें। मैं नरेंद्र मोदी सरकार ने इस सातों अपेक्षाओं को पूर्ण करने के लिए किस प्रकार से काम किया है इसकी पद्धति में नहीं जाना चाहता, बाद में मैं थोड़ा बहुत बताऊंगा, मगर मैं कुछ उदाहरण जरूर देना चाहता हूं कि सातों अपेक्षाओं को किस प्रकार से सरकार ने अटेंड किया है। इसके ढेर सारे उदाहरण होते हैं, मगर मैं कुछ ही देना चाहूंगा और किस प्रकार से लोगों की अपेक्षाओं को पूर्ण करने का प्रयास किया है। पहले सर्वस्पर्शीय सर्वसमावेशक विकास। पहले विकास की व्याख्या एक अलग प्रकार की व्याख्या थी, ढेर सारे द्वंद्व चलते थे, आते ही पूछते थे ये सरकार ग्रामीण विकास पर बल देगी या अर्बन डेवलपमेंट पर बल देगी, ये सरकार लोक कल्याण का काम करेगी या ये सरकार औद्योगिक विकास करेगी, ये सरकार कृषि विकास करेगी या सरकार इंडस्ट्री को प्राधान्य देगी, ये सरकार जो है वो विदेश नीति को संभालेगी या ये सरकार देश की सुरक्षा को संभालेगी। ये बहुत सारे द्वंद्व अलग अलग समय अलग अलग घटनाओं के कारण खड़े हुए। नरेंद्र मोदी सरकार ने एक बहुत अच्छा प्रयास किया, इस सारे द्वंद्वों को समाप्त कर दिया। एक ही सरकार के पांच साल के, अब सात साल के कालखंड के अंदर कृषि का भी विकास हुआ, औद्योगिक विकास भी हुआ है, ग्राम गांव में भी विकास पहुंचा है, शहर में भी विकास हो रहा है, देश की सीमाएं सीमाएं भी सुरक्षित हुई है और पूरे विश्व के साथ हमने संबंध भी अच्छे किए हैं। ये सभी अंतर्विरोध को समाप्त करने का काम किया है और इसके साथ ढेर सारे क्षेत्र को स्पर्श करने वाली कृषि, उद्योग, इंफ्रास्ट्रक्चर, रक्षा, आंतरिक सुरक्षा, इरिगेशन, ग्रामीण विकास, शहरी विकास, जनजाति विकास, ये सारे क्षेत्र को स्पर्श करने वाली सुस्पष्ट नीतियों का निर्धारण करने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है और इसी के कारण ये सारे द्वंद्व समाप्त होकर सर्वस्पर्शीय विकास हुआ है। और जहां तक सर्वसमावेशी विकास का सवाल है, जब 2014 में सरकार आई, इसके पहले इस देश के 80 करोड़ गरीबों के मन में बहुत बड़ा सवाल था कि प्रधानमंत्री आते हैं जाते हैं, सरकारें आती जाती हैं, मैं तो वहीं का वहीं हूं। दिन प्रतिदिन वो जनसंख्या बढ़ती जाती थी, इसके जीवन स्तर में कोई उठाव नहीं आता था। हम सबको मालूम है कि 2014 के पहले इस देश में 60 करोड़ लोग ऐसे थे जिसके परिवार में एक भी बैंक अकाउंट नहीं था, एक भी बैंक अकाउंट नहीं था। वो देश के अर्थतंत्र के साथ ही जुड़े नहीं थे। देश के अर्थतंत्र में उनका ना कोई योगदान था ना कोई स्टेक था। वो हमेशा महसूस करता थे बड़े बड़े बजट आते हैं, जनकल्याण की बातें होते हैं, इसमें मैं कहां हूं। उसके घर में बिजली नहीं थी, किसी के पास घर ही नहीं था, किसी के पास शौचालय नहीं था। 10 करोड़ से ज्यादा परिवार ऐसे थे जिनके पास शौचालय नहीं था। 3 करोड़ से ज्यादा घर ऐसे थे जिनके पास बिजली नहीं थी। 14 करोड़ से ज्यादा लोग ऐसे थे जिनके पास गैस नहीं था। और स्वास्थ्य के नाम पर तो बहुत बड़ा मिंडी था, शून्य था। उसके घर में बीमारी आते ही वो ईश्वर के अलावा किसी को याद नहीं करता था, इसके बूते में ही नहीं था। थोड़ा मोड़ा बड़ा बुखार बुखार आ गया तो, तो दवाई करा लेते हैं, मगर कैं-, कैंसर, दिल का दौरा, लकवा मार जाना, इस प्रकार की गंभीर व्याधियों से जब वो परिवार के अंदर आपत्ति आती थी, वो अपने आप को असहाय महसूस करता था और आज़ादी के मायने कुछ नहीं रह जाते थे। एक माँ अपने छोटे से बच्चे को तिल तिल मरते हुए जब देखती है ना, तब आज़ादी के कोई मायने नहीं रहते। एक बेटा अपने बूढ़े बाप को तिल तिल मरते हुए अभाव के कारण देखता है, आज़ादी के कोई मायने नहीं रहते थे। घर में भूख भी थी। नरेंद्र मोदी सरकार ने 2 करोड़ से ज्यादा लोगों को घर देकर पहली बार एक लक्ष्य देश के सामने रखा कि इस देश में हर घर के व्यक्ति के लिए घर की मैं सुनिश्चित करूं। हर घर में बिजली पहुंचाने का काम समाप्त हुआ, हर घर में शौचालय पहुंचाने का काम समाप्त हो गया। 14 करोड़ लोगों के घर में गैस पहुंचाकर धुआं मुक्त घर बनकर इसके स्वास्थ्य को सुधारने का काम किया है। हर घर में पीने का पानी पहुंचाने का लक्ष्य हमने दिसंबर 2022 के पहले सुनिश्चित कर लिया है। 5 लाख तक कोई भी बड़ी बीमारी हो, ना उसको दवाई का खर्चा करना है, ना उसको हॉस्पिटलाइजेशन का खर्चा करना है, इस प्रकार की व्यवस्था शुरू करी। और कोरोना के कपड़े काल के अंदर भी अस्सी करोड़ लोगों को दो साल तक प्रति व्यक्ति 25 केजी 25 किलो अनाज मुफ्त पहुंचाकर उसकी भूख से भी उसको बचाने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है। इसलिए सर्वस्पर्शीय और सर्वसमावेशी विकास जो सुशासन से लोगों की अपेक्षा थी, इसकी पूर्ति के लिए ढेर सारे काम किए। मैं बहुत कुछ गिना सकता हूं, मगर समय की मर्यादा है। मगर मेरे कहने का ये मतलब है, देश की आबादी का आधा से आधे से ज्यादा हिस्सा जो अपने आप को देश के विकास से काट कर बैठ गया था, आज वो सबके मन में नई उमंग है, नई आशा है। वो भी कुछ बनना चाहते हैं। अगर वो कुछ बनने का प्रयास करते हैं, वो अपने आप को आगे बढ़ाने का प्रयास करते हैं, तो स्वाभाविक रूप से देश आगे बढ़ेगा। देश के विकास के साथ इसने अपने आप को जोड़ा है, इसके जीवन स्तर को ऊपर उठाने का प्रयास किया है और हर योजना का स्केल बदलने का प्रयास काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है। पहले योजनाएं आंकड़ों में हुआ करती थी, अब योजनाएं समस्या को समाप्ति की घोषणा के साथ बनती है। पहले तय होता था पचास हजार घर बनाएंगे, अब सबको घर देना है। पहले तय होता था एक लाख लोगों के घर में पीने का पानी पहुंचाएंगे, अब तय होता है सबके घर में पीने का पानी पहुंचाना है, सबके घर में शौचालय, सबके घर में बिजली, सबके घर में गैस। इस सर्वस्पर्शीय सर्वसमावेशक विकास का एक मॉडल प्रधानमंत्री जी ने खड़ा किया है। मैं मानता हूं ये सुशासन का बहुत बड़ा परिचायक। भ्रष्टाचार के उन्मूलन के लिए ढेर सारे काम करें। सबसे पहला काम डीबीटी, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। देश के साठ करोड़ लोगों को अपने सरकार ने बनाई हुई योजनाओं का पैसा लेने के लिए, चाहे दूर सुदूर कोई गांव में कोई विधवा बहन रहती हो, कोई वृद्धा रहती हो, कोई वृद्ध रहता हो, कोई दिव्यांग रहता हो, ये सबको अपना फायदा लेने के लिए बिचौलियों का सहारा लेना पड़ता था। आज धड़ल्ले से उसके बैंक अकाउंट में सीधा दिल्ली से पैसा पहुंचता है। सौ रुपया भेजते हैं, सौ रुपया सीधा उसके बैंक अकाउंट के अंदर पहुंचता है। मित्रों, मैं मानता हूं करप्शन पर एक बहुत बड़ा कुठाराघात बहुत व्यवस्थित तरीके से नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है। इसके अलावा ब्लैक मनी के लिए कई सारे कानून बनाए गए, बेनामी संपत्ति का कानून बनाया गया, आर्थिक अपराधियों के लिए कानून बनाए गए, सेल कंपनी के खिलाफ एक बहुत बड़ा अभियान उठाया गया और इंस्पेक्टर राज पर लगाम लाने का काम भी सुशासन के मंत्रों के माध्यम से नरेंद्र मोदी के जी ने किया है। और इसके कारण आज सात साल की सरकार के बाद भी हम लोग विश्वास के साथ जनता के सामने कहते हैं, एक ऐसी सरकार है जिसके सात साल के अंदर एक भी भ्रष्टाचार का आरोप भी कोई नहीं लगा सका। ये पारदर्शिता का बहुत बड़ा उदाहरण है। मित्रों, नीतियों को स्पेसिफिक बनाया।
उसको स्थायित्व दिया, उसमें स्पष्टता भी काफी लाने का काम किया, जिससे इसका फायदा जो नीति जिनको फायदा देने के लिए बनाई है उस तक पहुंचने में कोई कंफ्यूजन न हो, किसी प्रकार से कोई तकलीफ न हो। प्रशासनिक सुधारों में ई गवर्नेंस और ई गवर्नेंस और सिटीजन चार्टर को भी बहुत प्राथमिकता दी गई। तीसरा मुद्दा था मूलभूत समस्याओं का समाधान। मैं एक दो उदाहरण देना चाहता हूं, स्वास्थ्य को ही लेना चाहता हूं। यहां निर्णय टुकड़ों टुकड़ों में नहीं होते। स्वास्थ्य को अगर पूरे देश के गरीब से गरीब व्यक्ति को स्वास्थ्य को एड्रेस करना है तो अस्पतालों से अकेले से नहीं होगा। इसको शुद्ध पीने का पानी जब तक आप नहीं पहुंचाते उसके स्वास्थ्य को ठीक नहीं कर सकते हो। उसके घर में शौचालय नहीं देते हो, इसके स्वास्थ्य को ठीक नहीं कर सकते हो। सस्ती दवाई नहीं देते हो, इसके स्वास्थ्य को ठीक नहीं करते हो। इसको स्वास्थ्य के सामने ये सब होने के बावजूद भी अगर स्वास्थ्य बिगड़ता है तो उसको प्रोटेक्शन नहीं देते हो तो आप इसके स्वास्थ्य को ठीक नहीं करते। और स्वास्थ्य का इंफ्रास्ट्रक्चर अगर बढ़ाते नहीं हो तो भी उसके स्वास्थ्य को ठीक नहीं कर सकते। मित्रों, सबसे पहले शौचालय बनाने का अभियान लिया गया, उसके बाद अब शुद्ध पीने का पानी पहुंचाने का अभियान लिया गया है। बहनों के स्वास्थ्य को ध्यान में रख के शुद्ध ईंधन, गैस का सिलेंडर इसके घर में पहुंचाया गया। इसके बाद सस्ती दवाइयां, जेनरिक दवाइयां पहुंचाने का एक जाला बुन लिया गया। उसके बाद में प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना को लाया गया। देखने में तो ये सब कार्यक्रम अपने अपने आप में अलग है, मंत्रालय भी अलग है, मगर उसके बीच में एक सूत्र है कि जनता के स्वास्थ्य को पूर्णतः सुरक्षित करना। मूलभूत समस्या का समाधान कैसे हो सकता है, ये इसका उदाहरण है। ऐसे बहुत सारे उदाहरण मैं दे सकता हूं। भ्रष्टाचार को उन्मूलन के लिए आधार, भ्रष्टाचार के उन्मूलन के लिए जनधन अकाउंट, मगर मैं इतनी डिटेल में नहीं जाऊंगा, मैं स्वास्थ्य पर ही बात करना चाहता हूं कि मूलभूत समस्याओं के समाधान के लिए नीतियां ऐसी बनी, कार्यक्रम ऐसे बने जिससे पूरी की पूरी समस्या जड़ समेत उखड़ जाए। इसके बाद में <clears throat> technology का उपयोग कर कर इसको सुगम बनाया। विश्व में भर में वैक्सीनेशन का प्रोग्राम चल रहा है। एक भी देश ऐसा नहीं है कि वैक्सीन लेने के साथ 30 सेकंड में उसके हाथ में इलेक्ट्रॉनिक सर्टिफिकेट आ जाए और वैक्सीन लेने के साथ 30 सेकंड के अंदर ही वो देश के वैक्सीन लेने वाले नागरिकों के रजिस्टर में रजिस्टर्ड हो जाए।
मैं पूरे स्टडी के साथ कहता हूं, भारत ने ये जो काम कोविन ऐप के माध्यम से करा है, विश्व का कोई देश नहीं कर पाया है। 130 करोड़ लोगों का वैक्सीनेशन टेक्नोलॉजी के सहायता से हमने किया और देखते देखते हो गया, पूरा विश्व देख रहा है कैसे वैक्सीनेशन कर। और समस्याओं को नरेंद्र मोदी सरकार ने एक अलग दृष्टि से एड्रेस करना का एक तरीका अपना है। जैसे दूसरी लहर आई, स्वास्थ्य की ही बात कर रहा हूं मैं, दूसरी लहर आई, ऑक्सीजन की कमी हो गई, ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट 12 टाइम 15 टाइम हो गई, कोई देश नहीं पहुंच सकता। वो ठीक है, उस वक्त हमने जो प्रयास करने थे गए, दुनिया भर से क्रायोजेनिक ट्रेलर लाए और उसको पहुंचाया, रेलें चलाई, हवाई जहाज से पहुंचाया, निपट गया। अब फ्यूचर में ऐसी दिक्कत आती है तो क्या है, अब हमने तय कर लिया कि 100 से ज्यादा जिनके पास बेड है वो हर एक अस्पताल के अंदर ऑक्सीजन प्लांट लगा देना और वो अस्पताल को ऑक्सीजन के मामले में आत्मनिर्भर कर देना। कभी भी कोई भी महामारी आएगी, ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ेगी तो इस देश के अंदर कभी भी ऑक्सीजन की किल्लत नहीं हो सकती। इसको कहते हैं आपत्ति को अवसर में बदलना, इसको कहते हैं समस्या का, मूलभूत समस्या का निवारण की दिशा में काम करना। ये सारी चीजें अपने आप में टुकड़ों टुकड़े में हो सकती है, मगर नीति निर्धारक वही है जो एक पद्धति के साथ एक के बाद एक के बाद एक जोड़कर, एक लड़ी जोड़कर समग्र समस्या का समाधान करे, और वो नरेंद्र मोदी जी ने किया है। पांचवी, चौथी चीज है जवाबदेही और संवेदनशील तंत्र। कोविड आया, कोविड से ढेर सारे लोगों का रोज कमाकर रोज खाने वाले लोगों के जीवन पर बड़ी बड़ी दिक्कत आ गई। एक ठेला चलाने वाला, एक लॉरी से मटेरियल ढोने वाला, एक ऑटो चलाने वाला, एक किराए की टैक्सी चलाने वाला, वो तो शाम को उसी से खाता है जो दिन में कमा लेता है। लॉकडाउन हो गया, वो क्या खाएगा? दुनिया की कोई सरकार ऐसे समाधान नहीं ढूंढ पाई, बहुत छोटी छोटी आबादी वाले देश भी नहीं ढूंढ पाए। हमारी 130 करोड़ की आबादी और 130 करोड़ की आबादी में 80 करोड़ लोग ऐसे, सरकार ने तुरंत ही निर्णय लिया, 80 करोड़ लोगों को जब तक कोविड समाप्त नहीं होता है 25 किलो अनाज प्रति माह सरकार की ओर से देंगे और उसकी समस्या का समाधान कर दिया। कुछ, कुछ समय तक दालें भी दी, कुछ राज्यों ने तेल भी दिया है। इसको कहते हैं रिस्पॉन्सिव और संवेदनशील सरकार। इसके साथ ही 130 करोड़ का टीकाकरण, उसको बहुत अच्छे तरीके से प्लानिंग के साथ फ्री ऑफ कॉस्ट देकर आज हम कह सकते हैं कि लगभग लगभग कोविड के खतरे से, कोविड कभी भी आ सकता है, वायरस रूप बदल कर भी आ सकता है, परंतु आएगा भी तो हमने एक सुरक्षा का लेयर कम से कम हमारे नागरिकों के लिए सुनिश्चित कर लिया है, जिससे इसकी जान को खतरा होने की संभावनाएं कम है। संवेदनशील सरकार जो होती है वो इसी प्रकार से काम करती है। वन रैंक वन पेंशन का उदाहरण है। 40 सालों से कोई निर्णय नहीं करता था। माइनस चालीस डिग्री टेम्परेचर से लेकर 45 डिग्री टेम्परेचर तक जो देश की सीमाओं को सुरक्षा करते हैं, कोई ना कोई कारण से ये अटका ही जा रहा था। वन रैंक वन पेंशन का भी संवेदनशीलता के साथ निर्णय किया और समस्या का स्थायी समाधान किया। हर चुनाव के अंदर किसानों के ऋण माफ करने की बात होती थी। किसान का ऋण माफ करने की समस्या बहुत बड़ी थी, हर चुनाव में इसकी डिमांड उठती थी और लोकतंत्र में घोषणाएं भी की जाती थी, कई जगह किया भी जाता था। और फिर आते थे कि इसके बैंक पर बोझ आता है, ये होता है, वो होता है। जो गरीब से गरीब किसान है, जो छोटा किसान है, उसके एक साल में छह से आठ हजार रुपया ऋण लेने की जरूरत पड़ती थी। नरेंद्र मोदी सरकार ने ऋण, ऋण माफ करने की जगह निर्णय कर लिया कि उसको छह हजार रुपया प्रति साल ही दे दिया जाएगा, जिससे उसको ऋण लेने की ही जरूरत नहीं पड़ेगी। ढाई एकड़ की किसानी करने वाले सारे किसानों को अब ऋण लेने की जरूरत न पड़े, इस प्रकार की व्यवस्था करने का काम भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने किया। इनोवेशन के बारे में खैर मैं बाद में बताऊंगा, ज्यादा कहना नहीं चाहता हूं, आप सब लोग बहुत जानते हो। ढेर सारे <clears throat> नवाचार नरेंद्र मोदी सरकार ने अमल में लाए हैं जो सुशासन के रिलेटेड हैं। ढेर सारी नीतियों का इस प्रकार से नीतियों को बनाया गया है जो नवाचार को समावेश करती है। नवाचार को अपनी नीतियों में स्थान देने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है और स्थायित्व देने का काम भी नरेंद्र मोदी सरकार ने। नीतियों का आज स्थायित्व है। जिस क्षेत्र में नीतियों की जरूरत थी उस क्षेत्र में नीतियों को बनाया, जिस क्षेत्र में सुधार की जरूरत थी वहां रिफॉर्म किए। जैसे ड्रोन की कोई पॉलिसी ही नहीं थी, पहली बार आजादी के बाद ड्रोन पॉलिसी नरेंद्र मोदी सरकार ने बनाई। स्पेस में प्राइवेट कंपनियों की हिस्सेदारी के लिए कोई पॉलिसी ही नहीं थी, अकेला इसरो करता था, कितना करेगा। स्पेस में हमें अगर दुनिया में अपना स्थान लेना है तो प्राइवेट कंपनियों को हिस्सेदारी देनी पड़ेगी। इसके लिए भी देश की सुरक्षा को ध्यान में रखकर एक पॉलिसी का निर्माण किया। ऐसे ढेर सारी चीजों को, पॉलिसियों को बनाने का काम किया और सबसे बड़ा काम स्थायित्व देने का किया है। मैं इतना विश्वास से कह सकता हूं, आगे चलने वाली सरकारों का भी मेरा अभ्यास है, अभ्यास का मुझे शौक है, एनालिसिस करने का भी मेरा विषय है। मैं विश्वास के साथ कर सकता हूं कि आगे जो सरकारें आई हैं, 22 सरकारें बनी हैं, 21 सरकारें बनी हैं, वो 21 सरकारों ने कभी न कभी अपनी वोट बैंक को नजर में रखते हुए फैसले दिए हैं। नरेंद्र मोदी जी ने, नरेंद्र मोदी सरकार ने कभी लोगों को अच्छे लगे ऐसे फैसले नहीं लिए। मेरी बात को ध्यान से सुनना, लोगों को अच्छे लगे ऐसे फैसले नहीं लिए, लोगों के लिए अच्छे हो ऐसे फैसले लिए हैं। ये बहुत बड़ा अंतर है। लोगों को अच्छे लगे ऐसे फैसले लेना, लोकप्रियता कुछ समय के लिए हासिल कर देना और देश को समस्याओं से घिरे हुए रखना। कटुता आती है, विरोध आता है, विरोध को झेल कर राजनीतिक नुकसान आता है, राजनीतिक नुकसान को उठाकर लोगों के लिए अच्छे हो ऐसे फैसले लेना, ये कोई ऐसा व्यक्ति ही कर सकता है जिसके मन में सुशासन के प्रति दृढ़ श्रद्धा हो, दृढ़ विश्वास हो और सुशासन के परिणामों के बारे में जिसके मन में सुनिश्चितता हो। और मोदी जी ने ये कर कर बताया है और इसके कारण कई बार विरोध भी झेलना पड़ता है, कटुता भी झेलनी पड़ती है, परंतु वो मार्ग पर वो चलते रहे और इसके कारण विश्वास भी अर्जित हुआ है। जो अंतिम बात थी मेरी, सातवां मुद्दा था विश्वास। लोगों का सरकार पर भी विश्वास बढ़ा है, सरकार का भी लोगों पर विश्वास बढ़ा है। आते ही उन्होंने कह दिया, जैसे जितेंद्र सिंह जी ने कहा कि सर्टिफिकेशन के लिए कोई गैजेटेड ऑफिसर की जरूरत नहीं है। अब ये देश गुलाम नहीं है, हम सब एक समान हैं। वो युवा अपने सर्टिफिकेट, अपने सर्टिफिकेट को खुद सर्टिफाइड कर दे, हम क्यों इस पर भरोसा न करें? गलत करेगा देखा जाएगा, प्रशासन निपटेगा इससे। परंतु इसके कारण देश के करोड़ों युवाओं को ठप्पा लगाने की किल्लत से मोदी जी ने मुक्ति दे दी, उस पर विश्वास रखने का। मैं तो 27 साल से चुना हुआ प्रतिनिधि हूं, घर पे बेचारे युवा हर रोज अटैच करने के लिए और सर्टिफिकेशन के लिए लाइन लगाकर खड़े रहते थे। आज घर पर कोई नहीं आता है। एक एमपी और एमएलए के लिए अच्छी स्थिति नहीं है, परंतु वो युवा के लिए बहुत अच्छी स्थिति है। किसी के घर पर जाना नहीं है इसके खुद के सर्टिफिकेट को सर्टिफाइड कराने के लिए। इसको कहते हैं सरकार का लोगों पर विश्वास। बहुत सारे विवाद आए कि इंटरव्यू को नाबूद कर दोगे तो क्या होगा। मैं मानता हूं क्लास थ्री और क्लास फोर में इंटरव्यू को नाबूद कर कर नरेंद्र मोदी जी ने भ्रष्टाचार पर बहुत बड़ी लगाम कसने का काम किया। ढेर सारे सुझाव आते थे कि एक समान परीक्षाएं नहीं होती है, कुछ लोग चोरी कर कर मार्क पा जाए, ठीक है, जो होता है वो होता है। मगर आज क्लास थ्री एंड क्लास फोर के अंदर बहुत बड़ी सुविधा करने का काम किया है। मित्रों, विश्वास अर्जित करने का काम भी नरेंद्र मोदी जी ने किया है। जनता का भी उनके प्रति विश्वास हुआ है। मैं एक उदाहरण देना चाहता हूं फिर से एक बार कोविड की महामारी के समय का। सबसे पहले उन्होंने जनता कर्फ्यू का ऐलान किया। शायद ही किसी ने नाम सुना होगा, जनता कर्फ्यू कैसा हो सकता है, जिसमें पुलिस के एक भी नोटिफिकेशन के बगैर 130 करोड़ के देश में 12 घंटे तक कोई व्यक्ति अपने घर से बाहर नहीं निकला था मित्रों, क्योंकि इस देश के प्रधानमंत्री ने कहा है हमें डिसिप्लिन रखनी है और आज हम अपनी शिस्त का दुनिया के सामने प्रदर्शन करेंगे। मैं मानता हूं इससे बड़ा जनता का किसी प्रधानमंत्री पर विश्वास का कोई बड़ा उदाहरण नहीं हो सकता। एक भी नोटिफिकेशन के बगैर 130 करोड़ लोग 12 घंटे तक अपने अपने स्थान पर अपने आप को बंद किए। तो मोदी जी ने भी जनता पर विश्वास किया है और जनता ने भी मोदी जी पर विश्वास किया है और इसीलिए उनको बार बार चुनकर 20 साल से जनता अपना भाग्य इनके हाथ में सौंप रही है। मित्रों, टेक्नोलॉजी का उपयोग, नीतियों का निर्धारण और प्रशासन के अंदर टेक्नोलॉजी का उपयोग, इसके माध्यम से ही सुशासन आ सकता है। मोदी जी ने मिनिमम गवर्नमेंट की दिशा में बहुत सारा काम किया है। राज्यों और भारत सरकार में ई गवर्नेंस, सिटीजन चार्टर को बढ़ावा देना, राष्ट्रीय ई सर्विस डिलीवरी मूल्यांकन सिस्टम, गुड गवर्नेंस इंडेक्स की शुरुआत की, आज जिसको प्रकाशित करेंगे। दैनंदिन प्रशासन में ई ऑफिस, ई समीक्षा, आधार के साथ बायोमेट्रिक प्रणाली, डीबीटी, पेंशन की मंजूरी और भुगतान निगरानी के लिए भी ई प्रणाली लाई गई, सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली लाई गई, जेम पोर्टल बनाया गया, केंद्रीय प्रोक्योरमेंट पोर्टल भी बनाया गया। जन कल्याण के विषयों में भी ई गवर्नेंस लागू किया गया। एक राष्ट्र एक ration card, post office passport सेवा केंद्र, आपका बैंक आपके द्वार, GeM Trinity, DG DG locker, ई अस्पताल, भीम ऐप, उमंग ऐप, ढेर सारे कदम उठाए गए। सरकारी प्रक्रियाओं में भी ई गवर्नेंस के लिए वर्चुअल कोर्ट, गृह विभाग ने लगभग 16,000 से ज़्यादा पुलिस स्टेशनों को ऑनलाइन ले लिया है। सीसीटीएनएस के माध्यम से ई मार्ग, इलेक्ट्रॉनिक रख रखाव, e prosecution, e FSL, e jail, शिक्षा के लिए एकीकृत जिला सूचना प्रणाली बनी है। और सबसे बड़ा काम किया है कि मिशन कर्मयोगी को मोदी जी ने इंट्रोड्यूस किया है। जब तक मिशन कर्मयोगी के कंसेप्ट समझकर मेरे सामने जो लोग बैठे हैं, ऑनलाइन देश भर में जो लोग मुझे सुन रहे हैं, मिशन कर्मयोगी के कंसेप्ट को हम सब समझकर इसको जमीन पर नहीं उतारेंगे, सुशासन संभव ही नहीं है। मिशन कर्मयोगी क्या है?
रूल बेस्ड लर्निंग की जगह रोल बेस्ड लर्निंग में कन्वर्ट करना प्रशासन। प्रशासन नियमों से चले ये तो जरूरी है, इसका एक बहुत बड़ा हिस्सा है, परंतु मेरी भूमिका क्या है, मेरे विभाग की भूमिका क्या है, मेरे विभाग का योगदान क्या है, इसको भी कहीं ना कहीं कंसीडर करना पड़ेगा। इतना फर्क अगर हम समझ लेते हैं तो मुझे लगता है उचित बदलाव कर कर हम बहुत सारी समस्या को वहीं पर निपटा सकते हैं, समस्याओं का बहुत बड़ा पहाड़ खड़ा नहीं होगा। रूल बेस्ड लर्निंग की जगह रोल बेस्ड लर्निंग करना चाहिए और इसके माध्यम से ही हम मिशन कर्मयोगी को सफल कर सकते हैं। बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, यहाँ मैं इस पर मैं बोल नहीं सकता, वो मतलब इतने समय में नहीं बोल सकता, परंतु मैंने एक वाक्य के अंदर ही इसको ट्रांसलेट करने का प्रयास किया है। कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन बनाया गया है और राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी भी बनाया गया है। शिकायत निवारण व्यवस्था के लिए सीपी ग्राम्स को बनाया गया है। सीपी ग्राम्स के माध्यम से सतासी केंद्र सरकार के मंत्रालय और साढ़े राज्यों को और संघ राज्यों को जोड़ना तय हुआ है, जुड़े भी गए हैं। लगभग दो लाख लोगों की शिकायत आती थी पहले, जो इन्होंने बताया वो बारह लाख तक पहुंचे। वो बताते हैं कि शिकायतों का निपटारा हो रहा है और मंत्रालयों की शिकायत का निवारण दर नब्बे से पचानवे प्रतिशत तक है, जो पहले 62 के आसपास रहता था। मैं मानता हूं ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। एक संवेदनशील सरकार कैसी होती है इसका ये उदाहरण है। गुड गवर्नेंस इंडेक्स का भी 2019 25 दिसंबर को प्रधानमंत्री जी ने शुरुआत की थी और नागरिक को केंद्र में रखते ही गुड गवर्नर गवर्नेंस इंडेक्स को बना गया है। डिजिटल सचिवालय की भी हम शुरुआत में आगे बढ़ रहे हैं। आगे मित्रों, अब तक जो बेस बना है इसके आधार पर data data governance, proactive governance और एंटिसिपेटरी गवर्नेंस की दिशा में हमने आगे बढ़ना पड़ेगा। अब तक हम अनुभव और कन्वेंशन के आधार पर रिएक्शन देते थे। हमने अब reaction data, data analysis, evidence और प्रोएक्टिव नीति निर्धारण के आधार पर करना पड़ेगा। अगर आगे के स्टेज में हम इतना कर लेते हैं तो मैं मानता हूं कि सुशासन के लक्ष्यों की हमारी बहुत सिद्धि में हमारा बहुत बड़ा योगदान होगा और लगभग लगभग हम सिद्धि तक पहुंच जाएंगे। मित्रों, मोदी जी ने सुशासन के लिए ढेर सारे इनिशिएटिव लिए हैं।
चुनी हुई सरकारें तो नीतियों का निर्धारण करती है, चुनी हुई सरकारें रूल्स बनाती है, चुनी हुई सरकारें कानून बनाती है। कानून का इंप्लीमेंटेशन आप लोगों के हाथ में है। इसके स्पिरिट को समझकर नीचे तक पहुंचाने का काम आपको करना है। और मैं हमारे संविधान ने आप लोगों को एक विशेष प्रकार का विश्वास आप लोगों पर रखा है, वो भी कहना चाहता हूं। हम सब जो यहां पर आते हैं वो पांच साल के लिए आते हैं। पांच साल के बाद देश की जनता तय करती है कि हमें फिर से देश की बागडोर देनी है या नहीं देनी, कि राज्य की बागडोर देनी है नहीं देनी। एक मायनों में हमारा टर्म पांच साल का होता है, मगर आप जब 25 या 30 साल में आ जाते हो तब से रिटायर्ड होते तक संविधान ने आप पर भरोसा रखा है। इसलिए मैं आपको कहना चाहता हूं कि हमसे अनेक गुना जिम्मेदारी आपकी है। रूल्स को कागजों की तरह मत पढ़िएगा, उसके स्पिरिट को समझना पड़ेगा। कानून को भी कागज की तरह नहीं पढ़ना चाहिए, इसके उद्देश्य को समझना चाहिए, इसके स्पिरिट को समझना चाहिए। और इसको स्पिरिट को समझते हुए देश की जनता के लिए सबसे अच्छा क्या है इसका फैसला लेते हुए रूल्स के और कानून के फोर कॉर्नर्स के अंदर ही मगर हम थोड़ा इसको अलग तरीके से पढ़ते हैं तो हम काफी कुछ कर सकते हैं। और वो निर्णय आपको आपकी जगह पे, आपकी सीट पर बैठकर ही लेना पड़ेगा। मैंने पहले जब आईपीएस अफसर मुझे मिलने आए तब मैंने कहा था, मुझे क्या और मेरा क्या, ये दोनों विषय को सिविल सर्वेंट ने छोड़ देने चाहिए। हर चीज सुधारने का जिम्मेदारी आपका है और हर चीज को अच्छा करने का जिम्मेदारी आपका है। और मैं मानता हूं सुशासन इसी दो शब्दों के अंदर आ जाता है। इतना कहकर मेरी बात को समाप्त करता हूं। वंदे मातरम।